गुरुग्राम के भोंट से इलाके में टेंट के गोदाम में आग लगने के वज़े से करोडों रुपे के नुकसान का मामला सामने आया है। साकुशल बाहर निकाल लिया गया। खालकी आग लगने से करोडों रुपे का नुकसान आका जा रहा है। यह अभी तक साफ नहीं हो पाया है कि आग लगने के पीछे क्या कुछ वज़े रही थे। किस चीज़ का काम रही है। यह हमने गुप्टा टेंट के नाम से कुप्टा टेंट के नाम से इनके अपना साफ है। मकान भी है और गुदान भी है। लगबद कितना है नुकसान का नुमाल लगा जाता है। मतलब जो भी घर में कोई छूटी है, कील भी नहीं बिचिए। गर गुजारे के लिए कोई सुरशोई का सामान, सारा सामान, बैट इस तर सब कुछ ज़र के खात हो चुका है। यह करोन में इस आपशिट में खर्चा है। पूरी बिल्डिंग की देखेंगे, तो आप जाएं पूरे विल्डिंग भी तर भी डैमेज हो, बड़ी 80% डैमेज है। अपके बहुत बारी नुक्षानज की शफ्ती करना बहुत पूरी जीवर की तो कमाईती लगों की, पूरी जीवर की पूरी प्रवर्सा है। शुकर ये राव अग्वार का कि कोई कैजबन दिया है, पुरा परिवार सेफ है, थैंक यू जैसे क्या लगी दिया आग? वहाने पास तक्रविबन तीन बजे कम ऐसे चाया, पीमपी कर और हमें तक अलगा कि बहुत से नाम एक मतान में आग लेगी है इसके लिए हमने गुड़ामा से आपकी गाडियों को बढाया और हमारे उस अधिकारी भी मौके पर बहुत है और आग पर कंट्रोल कर दिया है कितने कितने कंटे लगे आग पर कंट्रोल कर दिया है आग आग अभी कंट्रीजी ओप्रेशन चालूँए कितने काड़ी अपकर प्राइबी कितने काड़ी आठी पास था है कि अधिया गुशाग लगी कि अधिया पागे पुछाग लगी है ताल लगे फाइबी फोन करा आप नहीं मेला काफस केट तक तब तक अधिक पाद पगड़ पकड़ चुटी झाल